तो अब ये Alternative Conception के क्या इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं? वेल, अगर आप गूगल में जाके सर्च करेंगे फ्लैट अर्थ सोसाइटी या फिर फ्लैट अर्थ थियरी, तो आप देख सकते हैं कि दुनिया में ऐसे हज़ारों लोग हैं जो ये बिलीव करते हैं कि दुनिया जो है वो फ्लैट है, अर्थ फ्लैट है। हालांकि ये साइंटिफिकली इनकरेक्ट है, क्योंकि हमने स्पेस से भी अर्थ को देखा हुआ है तो दुनिया जो है वो एक ग्लोब की तरह है, राउंड है। लेकिन फिर भी हज़ारों लोग अभी भी बिलीव करते हैं कि दुनिया फ्लैट है। तो इसका मतलब है कि ये ऐसे Alternative Conceptions जो है वो बहुत ही रेसिस्टेंट टू चेंज हो सकते हैं और परसिस्टेंट भी हो सकते हैं, क्योंकि लोग इनमें सिंसियरली बिलीव करते हैं। और क्योंकि लोग इस Alternative Conception को बिलीव करते हैं तो एक्विजिशन ऑफ न्यू knowledge जो है वो ब्लॉक हो जाता है, क्योंकि वो कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं है जिसमें ये कहा जाता है कि अर्थ जो है वो ग्लोब की तरह है। तो जब तक वो Alternative Conception चेंज नहीं होता तब तक न्यू लर्निंग नहीं हो सकता। और जब भी एक व्यक्ति अपने Alternative Conception को छोड़ देता है और एक साइंटिफिक अप्रोच को अपना लेता है, तो इसका मतलब है कि उसके दिमाग में जो भी knowledge है उसका radical reorganization होना ज़रूरी है, क्योंकि वो बरसों से ये बिलीव करता आया हुआ है कि दुनिया फ्लैट है। अब सडनली अगर वो अपना नज़रिया चेंज कर लेता है और अब वो बिलीव करता है कि दुनिया ग्लोब की तरह है, तो इसका मतलब है कि जो भी मैंने सोचा था हिस्टोरिकली, जो भी मैंने सोचा था इतने सालों से, वो सारा जो knowledge है मेरे दिमाग में उसको मैं चेंज करूँगा, राइट। तो ये हो गया radical reorganization of knowledge.